सच कहना अगर बगावत है तो समझो हम भी बागी हैं। शराबबंदी की सच्चाई अब हर कोई कहने लगा है। दरअसल आम जनता तो छोड़ दीजिए साहब, अब नेता भी इस बात को स्वीकार करने लगे हैं। इसकी शुरुआत बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री jitan ram manjhi ने की थी और आज के तारीख में हर वो नेता जो शराबबंदी का समर्थन करता है, आज शराबबंदी की हकीकत को अपने मुंह से बयां कर रहा है। बात lalu prasad yadav की कर ली जाए, क्योंकि बीते दो चार दिनों से बिहार की सियासत शराब के इर्द गिर्द घूम रही है। nitish kumar को अगर छोड़ दिया जाए तो उनके पार्टी के लोग और तमाम विपक्षी पार्टियां, उनके सहयोगी सभी लोग इस बात को स्वीकार कर रहे हैं कि बिहार में शराबबंदी पूरी तरह से फेल है। कल lalu prasad yadav ने इन बातों को दोहराया और कहा है कि शराबबंदी की क्या हकीकत है ये सभी लोग जानते हैं। अब तय nitish kumar को करना है। बात अब यह होने लगी है कि एक बार फिर से शराबबंदी पर पुनर्विचार होनी चाहिए। ये बात सिर्फ मैं अपने मुंह से नहीं कह रहा हूं, बल्कि राजनीतिक दल जो सदन में समर्थन किया करते थे आज वही इन बातों को दोहरा रहे हैं और कह रहे हैं कि शराबबंदी से बिहार को बड़ा नुकसान हो रहा है और जिस मकसद से शराबबंदी किया गया वो तो सफल नहीं हुआ है। तो ऐसे में nitish kumar को एक बार पुनर्विचार जरूर करनी चाहिए। देखिए, nitish kumar संशोधन तो जरूर करते हैं, समीक्षा बैठक तो जरूर करते हैं, लेकिन उसका बहुत ज्यादा फलाफल पॉजिटिव नहीं निकलता है। jitan ram manjhi शुरू से लेकर अंत तक यह लगातार कहते रहे कि शराबबंदी से एक बड़ा गरीबों का तबका जो है वो प्रभावित हुआ है, जेल में है, शिकार वो लोग हुए हैं, माफियाओं की बड़ी एक चैन खड़ी हो गई है जो तोड़ पाना सरकार के लिए बड़ी चुनौती है। देखिए, इस बात की चर्चा एक बार फिर से तब शुरू हो जाती है जब बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री jitan ram manjhi तो कहते ही थे, एक और पूर्व मुख्यमंत्री lalu prasad yadav ने इन बातों को कहा है और सच कहा है, क्योंकि जमीनी हकीकत क्या है आप सभी लोग जानते हैं। lalu prasad yadav ने सीधे सीधे कहा शराबबंदी की हकीकत को लेकर। अब तय nitish kumar को करना है, क्योंकि सिर्फ nitish kumar ही हैं जो शराबबंदी की बात पर अड़े हैं। हर कोई मानता है कि शराबबंदी एक अच्छी फैसला है, लेकिन उसका, उस फैसले का परिणाम क्या है लोग मान नहीं रहे हैं, लोग पीना ही चाह रहे हैं। क्यों पीना चाह रहे हैं, इस बात को भी समझना बेहद जरूरी है। देखिए, बिहार में जहरीली और देसी विदेशी शराबें दोनों बंद हैं, यानी कि देसी विदेशी दोनों शराबें बंद हैं। तो ऐसे में जो लोग शराब के आदी हैं वो अपने आदत को तो नहीं छोड़ पा रहे हैं, न छुड़वा पा रहे हैं, तो वो उन्हें विदेशी शराब नहीं मिल रही है तो देसी शराब पी रहे हैं। क्योंकि देसी शराब यहाँ बनाना लीगल नहीं है, तो किसी तरीके से चोरी छुपे यहाँ पे शराब बिक रही है और बड़ी मात्रा में बिक रही है। अब तो लोग घर में भी बना रहे हैं, जिसे जहरीली शराब कहा गया, जिससे पीने से कितने लोगों की मौत हो गई, गोपालगंज में, नवादा में, कई जगहों पर बड़ी संख्या में लोगों की मौत हुई। इन तमाम मसलों को लेकर लगातार यह अंदर खाने चर्चा हो रही है कि शराबबंदी जो सरकार एक जिद पाली बैठी है, उस शराबबंदी पे एक बार nitish kumar को पुनर्विचार करनी चाहिए। और ये बात सिर्फ विपक्ष ही नहीं बल्कि सत्ता में बैठे बड़े बड़े नेता भी इस बात को स्वीकार कर रहे हैं और कह रहे हैं कि देसी शराब जो जहर है उसे पूरी तरह से प्रतिबंध कर दिया जाए, क्योंकि लोग शराब के आदी हैं। तो ऐसे में जो लोग पीना चाहते हैं उन्हें ऊंचे दरों पर और विदेशी शराब मिलेगी, उससे सरकार को राजस्व भी मिलेगा, बिहार को चलाने में एक बड़ा रकम जो है वो मददगार होगा, रोजगार होंगे, फैक्ट्रियां होंगी। और दूसरी तरफ है कि जिस प्रकार से लोग प्रभावित हुए, लोगों की मौत हुई, और लोगों को अवेयर करना होगा कि आप जागरूक हो जाइए कि शराब जो है वो छोड़ दें, दवा के अनुसार शराब को लीजिए। इन तमाम मसलों को लेकर लगातार चर्चा जो है अंदर खाने खूब हो रही है सरकार के अंदर भी। अब nitish kumar के, nitish kumar पर चौतरफा प्रेशर बनने लगा है शराबबंदी कानून को लेकर कि आपको कोई डिसीजन लेना ही होगा, पुनर्विचार करना होगा या फिर कोई बड़ा फैसला जो जनहित में हो।